नमस्कार, जय भवानी दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से आपके अपने YouTube channel Ambition Classes 2019 में। तो दोस्तों आज ये वीडियो हमारी काफ़ी दिन बाद आ रही है दोस्तों, तो कुछ थोड़ा प्रॉब्लम था तो जिस वजह से वीडियो अपलोड नहीं हो पा रही थी, वीडियो नहीं बन पा रही थी। तो दोस्तों आज एक नए टॉपिक के साथ प्रेजेंट हुए हैं जो कि क्लास ट्वेल्थ से है और बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट ये टॉपिक रहने वाला है दोस्तों। जी हाँ, बहुत ही ज़्यादा एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट है और एग्जाम में यहाँ से आपको देखने को भी क्वेश्चन ज़रूर मिलेगा। क्वेश्चन का नाम दोस्तों यहाँ पर अगर बात करें टॉपिक तो दोस्तों रहने वाला है कन्वर्जन। जी हाँ दोस्तों, I hope कि बहुत सारे स्टूडेंट इसका वेट कर रहे होंगे कि सर कन्वर्जन कब कराएंगे। तो दोस्तों आज हम ये टॉपिक लेके आ गए हैं कन्वर्जन। ये दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक रहने वाला है और दोस्तों अधिकांश स्टूडेंट को यहीं पर प्रॉब्लम आती है। ओके, I hope कि दोस्तों आप सब लोग ठीक होंगे, आपकी फैमिली में ठीक होंगे, तो अपना ध्यान रखिए। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का अपना ये टॉपिक्स। तो दोस्तों टॉपिक का रहने वाला है कन्वर्जन। तो कन्वर्जन का मतलब होता है कि एक कंपाउंड को दूसरे कंपाउंड में हम कैसे चेंज करते हैं। कोई भी एक कंपाउंड है उसे दूसरे कंपाउंड में कैसे चेंज करेंगे। तो आज इस आज और आगे को भी हमारे फाइव और सिक्स क्लासेस कन्वर्जन के ऊपर ही रहने वाली हैं दोस्तों। इसमें अलग-अलग कन्वर्जन रहने वाले हैं और चैलेंज करता हूँ, पक्का हंड्रेड वन परसेंट श्योर लिख के देता हूँ, जिसने छः के छः दिन की क्लास अटेंड की तो डेफिनेटली यहाँ से कोई भी क्वेश्चन छोड़ नहीं पाएगा। ओके, तो सबसे पहले दोस्तों अगर हम बात करते हैं तो पहला बात कन्वर्जन कहेंगे बेंजीन टू बाइफिनाइल। बेंजीन से बाइफिनाइल में हम कैसे चेंज करेंगे। तो सबसे पहले दोस्तों इसमें ट्रिक जानने की ज़रूरत है, थोड़ा सा समझने की ज़रूरत होती है। इसमें ये जानेंगे कि ये बेंजीन है तो बेंजीन का सबसे पहले कहेंगे बेंजीन का स्ट्रक्चर ये होता है। ओके, हमें इससे क्या बनाना है, बाइफिनाइल। बाइफिनाइल मतलब कि दो फिनाइल इसमें जुड़े होंगे और बॉन्ड के ज़रिए जुड़े होते हैं। एक बात और आती है दोस्तों कि इसमें क्या होता है, ये तो बाइफिनाइल है, अगर माना कि ये दो बेंजीन ग्रुप, दो बेंजीन कंपाउंड एक साथ जुड़े हुए हों, अगर ये ऐसे जुड़े हों तो ये बाइफिनाइल नहीं है दोस्तों। बाय का नाम तभी आएगा जब दो ग्रुप, दो बेंजीन किससे जुड़े होंगे, बॉन्ड से जुड़े होंगे। बट जब कोई बॉन्ड ही नहीं है, डायरेक्टली जुड़े हैं, तो इसका नाम दोस्तों क्या होता है, नेप्थालीन। क्या नाम होता है इसका, नेप्थालीन होता है। और जब इसमें दो बेंजीन एक बॉन्ड से जुड़े होते हैं तो ये क्या नाम होता है इसका, बाइफिनाइल। तो दोस्तों इसका ध्यान रखना, बाइफिनाइल या फिर डाइफिनाइल भी बोल सकते हैं। तो हमें क्या करना है कि इससे हमें ये बनाना है। अब बनाएंगे कैसे, ठीक है, तो हमें पढ़ा होगा दोस्तों आप लोगों ने ये इसमें alcohol, sorry halo alkane and halo arene में क्लास ट्वेल्थ में आप लोगों ने अभी पढ़ा होगा कि हेलो एल्केन हेलो एरीन में कुछ ऐसा कंपाउंड बना था। ओके, तो बात करेंगे सबसे पहले हम बेंजीन के बारे में। तो बेंजीन से पहले हमें क्या बनाना होगा, क्लोरोबेंजीन बनाना होगा।
क्योंकि क्लोरोबेंजीन अगर बन गया तो वो सोडियम के साथ रिएक्ट होके ड्राई ईथर के प्रेजेंस में क्या बना लेगा, बाइफिनाइल बना लेगा। और ये रिएक्शन कौन सी थी दोस्तों, फिटिग रिएक्शन। तो बात करेंगे बेंजीन को रिएक्ट करेंगे प्लस सी एल टू के साथ, किसके प्रेजेंस में, F E C L three के प्रेजेंस में। क्लोरीन के साथ जब रिएक्ट करेंगे इसके प्रेजेंस में तो दोस्तों इसमें क्या आ जाएगा हमारा, इसमें बेंजीन और सी एल करके हमारा बन जाएगा, क्लोरोबेंजीन बन जाएगा। ओके, सिंपल है। क्लोरोबेंजीन जब हमारा बन गया, अब हमें क्या करना है, क्लोरोबेंजीन की रिएक्शन किसके साथ करनी है, क्लोरोबेंजीन की रिएक्शन ये टू मॉलिक्यूल्स के दो एन ए के साथ करनी है। हमें ये बताया भी होता, मैंने ये पहले भी बता चुका हूँ, जब सोडियम के साथ रिएक्शन करेंगे ड्राई ईथर के प्रेजेंस में तो दोस्तों इसमें क्या बनेगा, दो फिनाइल ग्रुप बन जाते हैं, बाइफिनाइल। ओके, बॉन्डिंग से बाइफिनाइल हमारा बन जाता है और प्लस क्या बनेगा इसमें, एन ए सी एल बन जाएगा। ओके, चाहो तो आप सी एल की जगह यहाँ पर बी आर टू भी ले सकते हो, ब्रोमीन भी ले सकते हो दोस्तों। और इसी रिएक्शन का हमारा क्या नाम होता है, यही रिएक्शन हमारी क्या होती है हमारी, ये फिटिग रिएक्शन। फिटिग रिएक्शन के नाम से जानी जाती है दोस्तों। ये रिएक्शन किस नाम से जानी जाती है, फिटिग रिएक्शन के नाम से जानी जाती है। क्लोरीन, जब ये वाली फिटिग रिएक्शन है, क्लोरीन हम इससे नहीं दूसरे मेथड से भी बना सकते हैं, इसके बहुत सारे अलग-अलग मेथड्स होते हैं। अगर बात करें तो कैसे, क्योंकि बेंजीन की रिएक्शन किससे करके, किसके सी एल टू के प्रेजेंस, किससे, anhydrous A L C L three के प्रेजेंस में भी हम क्या कर सकते हैं, ये रिएक्शन कर सकते हैं और C L plus S C L भी बना सकते हैं। तो जैसे ही सी एल बन जाएगा ये फिर से यही रिएक्शन फॉलो होगी और हमारा क्या बन जाएगा, बाइफिनाइल बन जाएगा। ठीक है, this one is the biphenyl. I think दोस्तों समझ में आई होगी। ओके ओके भाई, समझ में आया भाई? देखो समझ में आना चाहिए, एक एक चीज़ समझ में आनी चाहिए, क्योंकि ये रिएक्शन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है बोर्ड के लिए। बोर्ड एग्जाम में हंड्रेड वन परसेंट तुम लोगों को देखने को मिलेंगी। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, यहाँ से स्टार्ट हुई बेंजीन की क्लोरीन से क्लोरोबेंजीन बना लो, फिर क्लोरोबेंजीन की सोडियम के साथ ड्राई ईथर के प्रेजेंस में करके ये बना लो। ये रिएक्शन कहलाती है फिटिग रिएक्शन। इससे आसानी से हमारा बेंजीन बाइफिनाइल में कन्वर्ट हो जाता है। ओके, चाहो तो आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। ओके दोस्तों, सेकंड आती है बात, तो भाई बिल्कुल भी क्लास मिस नहीं करेगा कोई भी, क्लास मिस करने का टाइम ये नहीं है दोस्तों, और कोई भी वीडियो को स्किप करके नहीं देखेगा, क्योंकि वीडियो को स्किप करने से अच्छा है कि पहले ही इसको छोड़ दो, ठीक है, क्योंकि अगर बीच से स्किप करोगे कुछ भी समझ में नहीं आएगा। तो सेकंड क्वेश्चन की बात आती है। सेकंड अगर क्वेश्चन कहे तो toluene, T O L U E यानी toluene to benzyl alcohol, benzyl alcohol. Okay, toluene से हम बेंजाइल अल्कोहल क्या बनाएंगे? तो सबसे पहले हमें एक फॉर्मूला लिखना पड़ेगा। टोलुइन का फॉर्मूला होता है बेंजीन एंड ऊपर सी एच थ्री से किस क्या बनाना है हमको? Benzyl alcohol, benzene and then C H two O H. Okay, तो हमें ये कैसे बनाएंगे? तो सबसे पहले हमें ये बनाना पड़ेगा, इस चीज़ से हमें क्लोरो वाला कंपाउंड बना लो। तो क्या करेंगे, सबसे पहले एक एक चीज़ समझते रहना, रटने वाली चीज़ नहीं है। किसके साथ? क्लोरीन के साथ रिएक्ट कर दो। ओके, क्लोरीन के साथ रिएक्ट करेंगे एच वी के प्रेजेंस में, तो हमारा क्या बन जाएगा, ये हमें पहले भी पता है कि C H, C H two C L बन जाएगा दोस्तों। हमारा क्या बन जाएगा? C H two C L बन जाएगा। ओके, जब C H two C L बनेगा तो उसके बाद हमें क्या करना है, क्या करेंगे C H two C L के बाद फिर हम इसमें क्या करेंगे, एक्वस एन ए ओ एच के साथ इसकी रिएक्शन करा देंगे, इसमें माइनस एन ए सी एल निकल जाएगा। जैसे हम इसकी रिएक्शन इसके साथ कराएंगे तो क्या बनेगा दोस्तों, हमारा यह बन के कंपाउंड तैयार हो जाएगा, benzyl alcohol C H two O H बन जाएगा। ओके, तो सिंपल ये रिएक्शन है। देखो क्या है, C toluene, this one is the toluene, this one is the benzyl alcohol. Benzyl alcohol हमारा बन गया। क्यों? टोलुइन की क्लोरीन के साथ एच बी मतलब लाइट के प्रेजेंस में करते हैं तो ये कंपाउंड बन गया। उसके बाद एक्वस एन ए ओ एच के साथ करेंगे तो ये बन गया दो। तो इसका सेकंड फॉर्मूला भी है, सेकंड भी है, सेकंड तरीका भी है। This one is the first and the second method, this one is the A and B. क्या करेंगे हम, टोलुइन लेंगे सी एच थ्री, इसको हम क्या कर दो दोस्तों, ऑक्सीडाइज कर दो इसको। तो K M N O four, K M N O four से हम इसको ऑक्सीडाइज करेंगे और ऑक्सीडाइज करेंगे तो इसमें दोस्तों हमारा बेंजोइक एसिड बन जाएगा, C O O H. Toluene oxidise होके किससे ऑक्सीडाइज होगा, के एम एन ओ फोर से। के एम एन ओ फोर से ऑक्सीडाइज होके बेंजोइक एसिड बन जाएगा। बेंजोइक एसिड फिर क्या हो जाएगा, इसको रिड्यूस कर दो और किससे, लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड से।
जैसे इसको लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड से करेंगे तो क्या बन जाएगा दोस्तों, सिंपल सा हमारा अल्कोहल बन के तैयार हो जाएगा। यही benzyl alcohol C H two O H. This is the second method. दो तरीके से इसको कन्वर्ट, और भी तरीके से इसको कन्वर्ट कर सकते हैं, पर ये दोनों सिंपलेस्ट मेथड है। ओके दोस्तों, आई होप कि समझ में आया होगा। सिंपल है ना? हाँ, बहुत ही सिंपल है। ये कहते हैं बहुत टफ है, बहुत ही सिंपल है दोस्तों, बस माइंड को एक जगह रखना है। ओके, चाहो तो स्क्रीनशॉट ले सकते हो दोस्तों। <coughs> ओके दोस्तों, नेक्स्ट करेंगे थर्ड वाला। क्या होता है थर्ड वाला, क्या कहना चाह रहा है क्वेश्चन? क्योंकि हमारा ये process continuously four to five days चलने वाला है कन्वर्जन। और दोस्तों एक चैलेंज करता हूं मैं कि इसके बाहर कुछ भी नहीं आएगा एग्जाम में, इससे बाहर नहीं आने वाला कुछ भी। थर्ड ब्यूट वन इन, क्योंकि आज हम सब इंपॉर्टेंट पोर्शन लेके आए हैं। ब्यूट टू इन, एक एक चीज इंपॉर्टेंट है। हम अब सारा का सारा इंपॉर्टेंट पोर्शन पर डिस्कस होंगे। हो सकता है कि हम एक दो दिन में एक अलग से क्लास में एक सैंपल पेपर का सॉल्यूशन भी लेके सैंपल पेपर को सॉल्व करेंगे मैराथन क्लास के रूप में। Okay, hmm, but two ene, first of all you have to write but one ene, C H two C H three single bond C H two single bond C H double bond C H two. Change करना है but two ene C H three C H double bond C H single bond C H three. This one is the but one ene, this one is the but two ene. इसको हम इसमें कैसे चेंज करेंगे? तो सबसे पहले दोस्तों हमें क्या करना है, एच बी आर से रिएक्ट कर दो। क्यों? क्योंकि किसको, मार्कोनिकोव एडिशन से। First of all C H three C H two C H double bond C H two की रिएक्शन एच बी आर से कर दो। और कौन सा होगा, मार्कोनिकोव, मार्कोनिकोव एडिशन से होने वाला है ये। ओके, मार्कोनिकोव एडिशन करेंगे तो क्या होता है मार्कोनिकोव एडिशन की एडेंडम का निगेटिव पार्ट निगेटिव उसके साथ जुड़ता है जिसके साथ लेसर नंबर में हाइड्रोजन एटम होते हैं। तो इसके साथ इसमें कम है तो ये इसके साथ जुड़ जाएगा। क्या बनेगा, C S three C H two C H C H three. This one is the B R यहाँ जुड़ जाएगा। ओके, फिर से अब क्या कर दो इसको, इसमें माइनस एच बी आर कर दो। ओ, ठीक है, माइनस बचे या हम कहेंगे यहाँ पर अल्कोहलिक के ओ एच के साथ रिएक्शन करा दो इसकी दोस्तों। क्या करानी है, अल्कोहलिक के ओ एच, तो इसमें minus H B R remove हो जाएगा एच बी आर, और ये फिर से हमारा क्या बन जाएगा, C S three single bond C H double bond C H single bond C H three. जैसे अल्कोहलिक के ओ एच के साथ करेंगे ये दोनों के, अब इन दोनों के बीच का फिर से डबल बॉन्ड निकल जाएगा, और ये क्या था, ब्यूट वन इन से ब्यूट टू इन आसानी से बन जाएगा दोस्तों। करो इसको, चाहो तो आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो।
कुछ भी टफ नहीं है दोस्तों, कुछ भी टफ नहीं है। ओके दोस्तों, नेक्स्ट, एक एक चीज समझ के चलना है, एक एक चीज। ये टाइम कुछ भी छोड़ने का नहीं है क्योंकि सारा इंपॉर्टेंट टाइम चल रहा है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टाइम है। Now next fourth part, what? Chlorobenzene, chlorobenzene to paranitrophenol. Okay, first of all chlorobenzene दोस्तों क्या करने वाले हैं? क्लोरोबेंजीन Cl को किसमें चेंज करेंगे हम? पैरानाइट्रोफिनोल में करने वाले हैं। Paranitrophenol, this one is the NO2। कैसे चेंज करेंगे? तो सबसे पहले इसको नाइट्रो कंपाउंड बना लो। कैसे पता है? Substitution, electrophilic substitution reaction start करते हैं। क्लोरोबेंजीन लेना है, क्लोरोबेंजीन किसके साथ रिएक्ट करेंगे? कॉन्सेंट्रेटेड HNO3 के। This reaction known as the nitration reaction, ठीक है। और किसके? Concentrated H2SO4। तो इससे दोस्तों हमारा क्या बन जाएगा? दो भाई, भाई देखो इससे बनने वाला Cl और NO2, ये मेन मेजर प्रोडक्ट बनेगा। बाकी ऑर्थो भी बनेगा और इसमें मेटा भी बनेगा, ध्यान रखना दोस्तों। ओके, ये बनेगा। अब इसकी रिएक्शन किसके साथ कर देंगे? इसकी रिएक्शन कर देंगे प्लस NaOH के साथ, एक्वस NaOH के साथ कर देंगे। तो इसमें माइनस क्या निकल जाएगा? NaCl निकल जाएगा। ओके, जैसे NaOH के साथ रिएक्शन करेंगे OH यहाँ आ जाएगा और Cl निकल के बाहर निकल जाएगा। तो दोस्तों हमारा कंपाउंड बनेगा ये OH ये, और ये आ जाएगा हमारा NO2। और यही तो हमें बनाना था। क्या बनाना था? पैरानाइट्रोफिनोल, और यही पैरानाइट्रोफिनोल है। और ये क्या था? क्लोरोबेंजीन। तो सिंपल बन गया क्या? क्लोरोबेंजीन से पैरानाइट्रोफिनोल हमारा बनके तैयार हो गया। चाहो तो दोस्तों आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं इसका। बहुत सिंपल है दोस्तों, बहुत ही सिंपल है, बहुत ध्यान से पढ़ने की जरूरत है। ओके, नेक्स्ट वाला देखेंगे दोस्तों। नेक्स्ट क्या कहना चाह रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन ये कहना चाह रहा है कि question 5, aniline, aniline to phenyl isocyanide.
क्वेश्चन दिमाग में बन गया होगा कि फिनाइल से आइसोसाइनाइड बन रहा है, ठीक है, सॉरी एनिलीन से आइसोसाइनाइड बन रहा है। तो first of all aniline, benzene, this one is the N H two से क्या बन रहा है दोस्तों, आइसोसाइनाइड। बेंजीन के ऊपर एन सी बन रहा है, सी एन नहीं, सी एन होगा तो साइनाइड होगा और एन सी होगा तो आइसोसाइनाइड होगा, क्योंकि हम पहले ही पढ़ चुके हैं। ओके, हाँ, एन सी और सी एन दोनों तरफ इस क्या होंगे, दोनों तरफ इसकी एक्टिव साइट तो दोनों तरफ से रिएक्शन कर लेता है, दोनों तरफ से ऐड हो जाता है। एम्बिडेंट लिगेंड्स पढ़ा होगा दोस्तों आप लोगों ने। ओके, तो हमें इससे ये बनाना है। अब कैसे बनाएंगे समझ के चलो इसको। तो सबसे पहले क्या करना होगा, मैं ध्यान माइंड में पिक्चर बन गई होगी, क्योंकि ये टाइम दोस्तों पिक्चर बन जाने का होता है। इसमें क्या होगा, एन एच टू की रिएक्शन सबसे पहले मैं किसके साथ करेंगे, C H C L three के साथ करेंगे और प्लस के ओ एच के साथ करते हैं। और इसको हीट जैसे करेंगे तो हमारा दोस्तों क्या बन जाएगा, यही हमारा डायरेक्ट कंपाउंड बन जाएगा एन सी, और प्लस बनेगा इसमें के सी एल एंड प्लस बन जाता है दोस्तों इसमें एच टू ओ बन जाएगा। ओके, और ये रिएक्शन अगर दोस्तों याद होगी तो इसी रिएक्शन को क्या बोलते हैं, carbyl amine reaction. Carbyl amine reaction बोला जाता है दोस्तों इसे। बहुत ही सिंपल समझो लो इसको। एमाइंस, प्राइमरी एमाइंस जब क्या होते हैं, क्लोरोफॉर्म और पोटेशियम हाइड्रोक्साइड के साथ रिएक्ट होके फिनाइल आइसोसाइनाइड बना लेते हैं, तो ये रिएक्शन कार्बाइल अमाइन कहलाती है। तो इसमें एमाइंस को ही आइसोसाइनाइड में बदलना था, तो एमाइंस आइसोसाइनाइड में चेंज हो चुका है। ओके, I think समझ में आया होगा। सिक्स वाला देखेंगे दोस्तों, इसमें सिक्स क्या है, सिक्स भी इजी है। एनिलीन, एनिलीन टू क्लोरोबेंजीन। एक और अच्छा बात आता है, एनिलीन से क्लोरोबेंजीन कैसे बनाएंगे। तो first of all right, aniline क्या है, एनिलीन वही है सिंपल, क्या कि बेंजीन के ऊपर एन एच टू को चेंज करेंगे, बेंजीन के ऊपर सी एल। एनिलीन से क्लोरोबेंजीन बनाने हैं तो अब कैसे बनाएंगे। सबसे पहली बात दोस्तों अगर पता होगा डाइजोटाइजेशन रिएक्शन, एनिलीन को क्या करना है कि एनिलीन लेना है, किसको, एन एच टू, इसकी reaction sodium nitrite N A N O two plus H C L के साथ कराते हैं जीरो डिग्री सेल्सियस पर।
ओके, जैसे जीरो डिग्री सेल्सियस पर कराएंगे तो हमारा क्या बनता है, diazonium, benzene diazonium chloride, N two C L बनता है। ओके, यही क्या कहलाता है, benzene diazonium chloride, benzene diazonium chloride. और दोस्तों जब क्या होता है, इस रिएक्शन को C U two C L two के साथ करते हैं, कॉपर क्लोराइड, ठीक है, क्यूप्रस क्लोराइड के साथ करेंगे तो हमारा डायरेक्टली हमारा क्या बन जाता है दोस्तों, क्लोरोबेंजीन बन जाता है। और यहाँ से लेके ये यहाँ तक की रिएक्शन कहलाती है सैंडमेयर रिएक्शन, सैंडमेयर रिएक्शन कहलाती है। जबकि ये यहाँ से लेके यहाँ तक की रिएक्शन ये कहलाती है हमारी डाइजोटाइजेशन रिएक्शन, डाइजोटाइजेशन रिएक्शन। क्यों? क्योंकि इसमें डाइजोनियम सॉल्ट बन रहा है, इसलिए डाइजोटाइजेशन रिएक्शन है। और इसमें डाइजोनियम कॉपर क्लोराइड के साथ रिएक्ट होकर सी you C L two के साथ होकर क्लोरोबेंजीन बना रहा है, और ये रिएक्शन कहलाती है दोस्तों Sandmeyer reaction. Okay, the name of this compound is the chlorobenzene. देखो समझो फिर से, एमाइंस था N A N O two sodium nitrate H C L के साथ जीरो डिग्री सेल्सियस जब इसको क्या करते हैं, रिएक्ट करते हैं, तो हमारा डाइजोनियम सॉल्ट बन जाता है। डाइजोनियम सॉल्ट को कॉपर क्लोराइड के सी you C L two के ऊपर क्लोराइड के साथ रिएक्ट होके क्या बना लेते हैं, क्लोरोबेंजीन बना लेते हैं। तो इसमें एमाइंस किसमें कन्वर्ट हो गया, अब एनिलीन क्लोरोबेंजीन में कन्वर्ट हो गया। क्लियर? इस रिएक्शन में दो रिएक्शंस आ रही हैं, पहली डाइजोटाइजेशन, दूसरी सैंडमेयर रिएक्शन। चाहो तो दोस्तों आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो, क्योंकि सारा का सारा इंपॉर्टेंट पोर्शन है, कुछ भी हम इसमें छोड़ नहीं सकते। ओके दोस्तों, दोस्तों आज की हमारी एक टॉप एक लास्ट रिएक्शन और है, आज की और कराएंगे, उसके बाद हम फिर कल कराने वाले हैं अगली नेक्स्ट रिएक्शंस। और हम बता ही रहे हैं कि ये रिएक्शन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ओके, सेवन रिएक्शन क्या, aniline, again aniline to what, fluorobenzene, fluorobenzene. ये क्लोरो थी, अब यहाँ पर फ्लोरोबेंजीन आ गया, थोड़ा चेंज आएगा। First of all aniline N S two plus N A N O two plus S C L, same वही करेंगे हम इस पे, क्या डाइजोटाइजेशन रिएक्शन हुई, N two plus C L minus plus, sorry इसके साथ अब हम क्या करने वाले हैं, plus H, sorry H B F four, H B F four hydrogen tetrafluo, sorry bromo tetrafluoride, hydro bromo tetrafluoride क्या करेंगे, तो इसके साथ जब रिएक्शन करेंगे तो हमारा दोस्तों क्या बनने वाला है मेरे भाई, ये बन जाएगा कंपाउंड एन टू तो रहेगा और बी एफ फोर माइनस हो जाएगा। इसको हम फिर से क्या करेंगे, हीट करेंगे तो हमारा लास्ट में कंपाउंड क्या बन के तैयार हो जाएगा, फ्लोरोबेंजीन बन जाएगा। ओके, ये बना पहले डाइजोटाइजेशन और ये वाला फिर एच बी एफ फोर के साथ ये, ओके, इसको हम हीट करेंगे तो फ्लोरोबेंजीन बन जाता है। इस तरीके से दोस्तों हमारी ये कन्वर्जन हो जाता है कि एनिलीन से फ्लोरोबेंजीन बन गया। ओके, आई होप कि समझ में आया होगा, चाहो तो आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। ओके दोस्तों, आई होप कि समझ में आया होगा। दोस्तों समझ में आया हो तो थम्स अप जरूर दीजिएगा और उम्मीद करते हैं कि आप समझ में आ रहा होगा। अगर समझ में नहीं आता दोस्तों कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा, क्योंकि मैं आपको बार-बार सब्सक्राइब करने के लिए नहीं बोलूँगा, क्योंकि जिसको करना है वो करेंगे, नहीं करना तो दोस्तों आपकी इच्छा है, मैं समझूंगा कि आपको समझ में नहीं आ रहा। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आपको अच्छा लग रहा होगा। तो दोस्तों मिलते हैं एक अगली वीडियो में इसी टॉपिक के साथ, नेक्स्ट पार्ट के साथ, एक नई एनर्जी के साथ। तो दोस्तों बने रहिएगा हमारे साथ, क्योंकि बिल्कुल भी क्लास मिस नहीं कीजिएगा, क्योंकि एक-एक चीज़ दोस्तों अब बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाली है। तो दोस्तों मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद।